Hello everyone, this is Shamshad here. Today we are going to discuss 2016 question paper of electronics drawing and drafting. Okay, इससे पहले वाले लेक्चर में हम लोगों ने 2019 के Question Paper को डिस्कस किया था और साथ में मैं क्या करता हूँ, लास्ट में लास्ट पेज जो होता है Question Paper का, उसमें मैं सारे objective का एक जगह पे असेंबल करके सॉल्यूशन लिख देता हूँ। यानी 20 क्वेश्चन जो objective का पूछा गया है उन सारे का ऑप्शन एक साथ लास्ट पेज पे आपको मिल जाएगा। ओके, जब ये आप डाउनलोड करेंगे तो उसमें लास्ट पेज पे आपको इसका भी सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो देखिए, ये है 2016 का Question Paper जो 2016 में पूछा गया है Electronics Drawing and drafting में। तो इसमें हम लोग स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन को, objective जो पूछा गया ग्रुप ए में। तो पहला objective ये कह रहा है कि सिंपली ये बहुत ही ईजी objective पूछा गया है, यानी ये बीसों जो objective है बहुत ईजी है, आप एक बार देखेंगे अपने से आसानी से टिक कर पाएंगे, इतना ईजी ईजी क्वेश्चन पूछा गया। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, the diode can be used in. Diode simple आप पीएन जंक्शन पढ़ चुके हैं, कहाँ कहाँ इसका एप्लीकेशन है, तो इसका एप्लीकेशन क्लिपर में भी है, ठीक है, डिटेक्टर में भी है, रेक्टिफायर में भी यूज़ किया जाता है, diode as rectifier, half wave, full wave सब में यूज़ किया जाता है, ब्रिज जितने भी तरह का रेक्टिफायर पड़ा सब में डायोड रहता है, क्लिपर पढ़िएगा सब में डायोड रहता है, डिटेक्टर जो बनाया जाता है डीमॉड्यूलेटर उसमें भी डायोड रहता है। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट ऑप्शन हो जाएगा इसका ऑप्शन डी। ओके, आगे बढ़ते हैं हम लोग सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन क्या है, which of the following is a passive component. ये एक्टिव पैसिव से जरूर एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है बार बार, आप लोग इस बात को ध्यान दीजिए कि एक्टिव पैसिव जो चैप्टर है उसे एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो हम एकदम बेसिक चीज़ें पूछा जाता है, कौन सा एक्टिव कंपोनेंट है, कौन पैसिव कंपोनेंट है। ध्यान रखिए कि एक्टिव कंपोनेंट वो होता है जो किसी भी सिग्नल को क्या करता है, एम्पलीफाई कर सकता है या फिर एनर्जी डिलीवर करता है, ठीक है, एनर्जी डिलीवर करे और एम्पलीफाई कर सके। तो ट्रांजिस्टर क्या है, एम्पलीफायर की तरह यूज होता है कि सिग्नल को एम्पलीफाई करता है, तो ये क्या है, एक्टिव कंपोनेंट है। फेट भी क्या करता है, एज एन एम्पलीफायर यूज होता है, और ये भी क्या है, एक्टिव कंपोनेंट है। Resistor, inductor, capacitor, R L C और साथ में ट्रांसफार्मर, ओके, ये सारा किसमें अंदर आता है, ये सारा आता है पैसिव के अंदर। याद रखिए जब भी आपसे पूछा जाएगा तो ये जरूर याद रखिएगा कि रेजिस्टर, इंडक्टर और कैपेसिटर साथ में ट्रांसफार्मर, ये सब क्या है, ये सब पैसिव है। और बाकी कौन कौन एक्टिव हो गया, ट्रांजिस्टर हो गया, फेट हो गया, ऑपरेशनल एम्पलीफायर हो गया, करंट सोर्स, वोल्टेज सोर्स, ये सब एक्टिव में आता है। तो इस बात का ध्यान रखिए। इसमें कौन सा है, which of the following is passive, passive पूछ रहा है तो कौन हो जाएगा, कैपेसिटर हो जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं हम लोग। सी देखिए यहाँ एक क्वेश्चन पूछा हुआ, फिगर रिप्रेजेंट, ये जो फिगर है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इस तरह का जब सिंबल दिखाई दे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि क्या एक्चुअली में ये क्या है। तो एक्चुअली में ये क्या है, ये वैरेक्टर डायोड का ही सिंबल है। हम लोग वैरेक्टर डायोड इससे पहले पढ़ा था कि वैरेक्टर डायोड कैसा होता है, एक डायोड होता है और साथ में एक क्या होता है, कैपेसिटर लगा होता है, ठीक है। तो इस तरह का अगर सिंबल दिखाई, साथ में यहाँ पे क्या होता है, एरो भी होता है ऐसे, ठीक है। तो इस तरह का अगर सिंबल दिखाई देगा तो आप कहेंगे ये क्या है, वेरिएबल कैपेसिटर साथ में लगा हुआ डायोड है, जिसका नाम है वैरेक्टर डायोड। लेकिन कभी-कभी आपको ये सिंबल ना देखे, इस तरह का भी सिंबल दिया जा सकता है। तो ये भी किसका सिंबल है, वैरेक्टर डायोड। तो याद रखिएगा ये सिंबल है चाहे इस तरह का है, या सिंपली आपको ऐसे भी दिखाया जा सकता है, सिर्फ कैपेसिटर वेरिएबल करके ना दिखा के बल्कि ऐसे भी दिखाया गया, तब भी ये क्या है, वैरेक्टर डायोड है। अगर वेरिएबल कैपेसिटर बोल रहे हैं इसलिए इसका नाम वैरेक्टर है, यहाँ पे सिंबल इंडिकेट रहेगा बैरो का। लेकिन अगर इस तरह से भी दिखेगा तो ये भी क्या है, वैरेक्टर डायोड है।
ओके, तो कंफ्यूज नहीं होना है। जेनर डायोड का आपको पता है, लेड का पता है, ये सब तो बेसिक चीज़ है इसलिए मैं नहीं बता रहा हूँ। लेड का, जेनर डायोड का आपको पता होगा कैसा होगा सिंबल। इसमें क्या होता है, आगे में जो होता है वो जेड टाइप का ऐसा बना रहता है। ओके, तो ये क्या हो गया, जेनर हो गया। क्रिस्टल डायोड का बात करेंगे तो क्रिस्टल डायोड तो सिंपल पीएन जंक्शन की तरह ही वो दिखता है, दिखने में पीएन जंक्शन की तरह होता है, लेकिन इसमें क्या है, क्रिस्टल का यहाँ पे यहाँ कि-, किसका होता है, लाइट के थ्रू काम करता है, और यहाँ पे एक ट्यूब होता है, तो उसका सिंबल सिंपल पीएन जंक्शन की तरह दिखता है। लेकिन लेड बात करेंगे तो लेड में क्या है, ये भी पीएन जंक्शन ही होता है, लेकिन इसमें आपको लाइट इमिटिंग है, यानी यहाँ से लाइट निकलता हुआ दिखाई देगा सिंबल में इसके। ओके, लेड में इस तरह का दिखाई देगा, जेनर में इस तरह का दिखाई देगा, वैरेक्टर में ये, और क्रिस्टल डायोड में सिंबल नॉर्मल पीएन जंक्शन या ग्लास के फॉर्म में बना हुआ सिंबल होगा। ओके, आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए कह रहा है forward voltage drop across silicon diode is, simple silicon diode मतलब एक डायोड पीएन जंक्शन जो सिलिकॉन से बना हुआ है। ओके, इसका फॉरवर्ड वोल्टेज ड्रॉप कितना होगा, तो वो बेसिक होता है 0.7 वोल्ट। अगर ये जर्मेनियम से बना होता तो कितना होता, तो 0.3 वोल्ट। याद रखिएगा जर्मेनियम है तो 0.3 और अगर सिलिकॉन है तो 0.7 वोल्ट। ओके, आगे चलते हैं। कह रहा है leakage current in a PN junction is of the order of, leakage current जो पीएन जंक्शन में लीकेज करंट जो होता है, जो रिवर्स बायस, अगर हम लोग पीएन जंक्शन, जंक्शन को दो तरह से ऑपरेट करते हैं, एक फॉरवर्ड बायस मोड में और एक रिवर्स बायस मोड में। अगर पीएन जंक्शन आपका है, यानी आपका ये पी होता है, ये एन होता है, ये सब तो आपको बेसिक पता ही है, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि अगर आपको बता दूँ कि ये सिंपली फॉरवर्ड बायस मोड में क्या होता है, इसको पॉजिटिव से कनेक्ट करते हैं, इसको निगेटिव से, और रिवर्स में क्या करते हैं, उल्टा कर देते हैं, इसको पता है सब चीज़। जब रिवर्स करते हैं तो एक अपोजिट डायरेक्शन में करंट फ्लो करता है जो बहुत ही स्मॉल अमाउंट का होता है। ओके, और ये स्मॉल अमाउंट का करंट का फ्लो करता है जब हम लोग इसको रिवर्स करते हैं, रिवर्स बायस करते हैं, तो इस डायरेक्शन में एक करंट फ्लो करता है जिसका अमाउंट बहुत ही कम होता है, ये कहलाता है लीकेज करंट। इसका वैल्यू कितना होता है, ये होता है माइक्रो एम्पियर में, ठीक है। लेकिन ऑप्शन देखिए एम्पियर दिया हुआ है, kilo ampere, milli ampere है, एच ए करके दिया हुआ है। ये एक्चुअली में एच एच ए नहीं है, यहाँ पे सिंबल लिखने में गलती हो गया है, यहाँ पे ये है माइक्रो एम्पियर। ओके, यहाँ पे मिस-, मिसप्रिंट है, तो ऑप्शन इसका होगा डी, यहाँ पे ये होगा माइक्रो एम्पियर। ओके, अगर मान लीजिए माइक्रो एम्पियर आपको कहा जाए एग्जाम में कि नहीं ये सही है, एच ए ही होगा, तब आप मिली एम्पियर की तरफ जा सकते हैं इस केस में, लेकिन एग्जैक्ट इसका आंसर जो होता है वो होता है माइक्रो एम्पियर। माइक्रो एम्पियर और मिली एम्पियर में कितना फर्क है, एक होता है ten to the power three ampere minus three ampere, एक हो गया ten to the power minus six ampere, यानी एक हज़ार गुना छोटा। समझ रहे कितना फर्क है, बहुत बड़ा डिफरेंस है। इस बात को ध्यान रखिएगा। यहाँ पे ऑप्शन जो होगा वो ऑप्शन डी होगा, यहाँ पे ये माइक्रो का इंडिकेटर एच नहीं है बल्कि ये माइक्रो का ऐसे लिखते हैं, माइक्रो एम्पियर। ओके, जो टाइप करते हैं उनसे ये मिस्टेक हो जाता है कि वो टाइप माइक्रो करने में सिंबल, स्पेशल टाइप का सिंबल का यूज़ किया जाता है, वो नहीं कर रहा कि एच लिख दिए वहाँ पे, ठीक है, तो इसमें स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, ध्यान रखिएगा इसको। ओके, चलिए, photo diode is always connected. Photo diode के बारे में मैंने बताया, जेनर डायोड और फोटो डायोड जो ऐसे स्पेशल टाइप का डायोड होता है जो रिवर्स बायस में ऑपरेट होता है, ठीक है। बाकी सारा डायोड जो भी बात करें, नॉर्मल पीएन जंक्शन हो गया, एलईडी हो गया, या कोई भी डायोड अगर नॉर्मल डायोड है, टनल डायोड हो गया, जो भी है वो फॉरवर्ड बायस में वर्क करता है। लेकिन जेनर और आपका फोटो डायोड दोनों किसमें वर्क करता है, रिवर्स बायस में वर्क करता है, याद रखिएगा। ओके, आगे चलते हैं।
क्या रहा है? Ripple factor of half wave rectifier. S W R का मतलब क्या होता है? हाफ वेव रेक्टिफायर। तो याद रखिए रिपल फैक्टर जो होता है हाफ वेव रेक्टिफायर का वो होता है 1.21, यानी ऑप्शन बी होगा। अगर फुल वेव का पूछेगा तो 0.48 होता है, ये फुल वेव का है। ओके, हाफ वेव का कितना होता है? 1.21। आगे चलते हैं। Which of the following can be used in alarm circuit. तो याद रखिएगा अलार्म सर्किट जब हम लोग बनाते हैं तो कौन सा डायोड का यूज करते हैं? तो जेनर डायोड का यूज करते हैं। ओके, जब सेवन सेगमेंट डिस्प्ले बनाते हैं तब कौन सा यूज करते हैं? लेड का यूज करते हैं। जब हम लोग मतलब लाइट के थ्रू वर्क कराना चाहते हैं, यानी कि वैसा डायोड जो लाइट से ऑपरेट होता है, तो हम लोग फोटो डायोड का यूज करते हैं। जहाँ पे सोलर सेल की बात करेंगे वहाँ फोटो डायोड का बात करेंगे। ओके, तो याद रखिएगा अलग अलग एप्लीकेशन। जीनर डायोड का एक और एप्लीकेशन होता है वोल्टेज रेगुलेटर के फॉर्म में। ये कांस्टेंट वोल्टेज को सप्लाई करता है, इसलिए इसका वो दूसरा एप्लीकेशन है वोल्टेज रेगुलेटर के फॉर्म में, जो मैं भी देखते हैं आगे आएगा कहीं तो बात करेंगे उसके ऊपर भी। ओके, देखिए आगे आ ही गया, नेक्स्ट क्वेश्चन वही है, कह रहा है Zener diode is primarily use है। यहाँ सबसे पहले इसका सबसे ज़्यादा बड़ा इंपॉर्टेंस क्या है जेनर डायोड का, तो वो यूज़ किया था एज ए वोल्टेज रेगुलेटर। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी। ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है जेनर डायोड का कि उसको यूज़ करते हैं हम लोग as a voltage regulator. Voltage regulator का मतलब हो गया स्टेबलाइजर देखा है घर में, जो टीवी पंखा में लगा होता है, फ्रिज में, टीवी में लगाया जाता है, ताकि आपका फ्लक्चुएशन जो वोल्टेज का है वो उसको कांस्टेंट वोल्टेज सप्लाई। क्या वोल्टेज स्टेबलाइजर का काम क्या होता है, घर में अगर मान लीजिए जो सप्लाई आ रहा है वो फ्लक्चुएट कर रहा है, यानी भग बुक कर रहा है, ठीक है, तो वो स्टेबलाइजर क्या करता है, अगर मान लीजिए आपके यहाँ आ गया 350 वोल्ट आ रहा है, लेकिन आपको कितना चाहिए, 220 ही चाहिए, तो ये स्टेबलाइजर क्या करेगा, इसको कांस्टेंट करके 220 में कन्वर्ट करेगा। तो इसके अंदर जो डायोड यूज होता है इसको कांस्टेंट करने के लिए वो कौन सा होता है, वोल्टेज रेगुलेटर के फॉर्म में जेनर डायोड को हम लोग इस्तेमाल करते हैं। ओके, आगे चलते हैं। ये सारा कुछ मैंने अपने लेक्चर में एक्सप्लेन कर रखा है, अगर आपने मेरा वीडियो लेक्चर देखा है तो बहुत अच्छा बात है, मेरे यूट्यूब चैनल पर जाके आप सारा लेक्चर देख सकते हैं। वहाँ पे मैंने एक ऑलरेडी प्लेलिस्ट बना रखा है Electronics Drawing and drafting का, उसमें सारा यूनिट को मैंने एक जगह असेंबल करके रखा है, सब कुछ, ये भी लेक्चर वहाँ अपलोड हो जाएगा। ओके, तो सब कुछ वहाँ पे है, आप वहाँ पे जाएँ और सारे लेक्चर को आप कवर कर सकते हैं। ओके, और कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आपको वहाँ पे अवेलेबल ना हो ना। अगर मान लीजिए कोई क्वेश्चन मिसिंग है, आपको नहीं मिल पा रहा है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में वहाँ पे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका हेल्प करके सॉल्यूशन बताऊंगा। Okay, the base of a transistor is, कह रहा है कि सिंपली ट्रांजिस्टर में कितना टर्मिनल होता है, तीन टर्मिनल होता है, simply emitter, base and collector. तो सिंपली पता है कि कौन-कौन कैसा डोपिंग होता है, तो एमीटर क्या होता है, हेवीली डोप्ड होता है, एमीटर जो होता है हेवीली डोप्ड होता है, ठीक है। बेस क्या होता है, लाइटली डोप्ड होता है, और कलेक्टर क्या होता है, मॉडरेटली डोप्ड होता है। तो यहाँ पूछ रहा है कि बेस का क्या होगा डोपिंग, तो बेस का डोपिंग होगा वो लाइटली डोप्ड होगा, सबसे हल्का डोपिंग जो होता है वो बेस में होता है, सबसे हेवी डोपिंग जो होता है वो एमीटर में होता है, और सबसे बीच वाला जो डोपिंग होता है वो कलेक्टर में होता है। डोपिंग के हिसाब से, साइज के हिसाब से बात करेंगे तो सबसे बड़ा एरिया जो होता है वो कलेक्टर का होता है, उसके बाद होता है एमीटर का, और उसके बाद होता है बेस का। बेस सबसे छोटा एरिया भी रखता है और सबसे कम डोपिंग भी होता है। कलेक्टर का एरिया सबसे बड़ा होता है लेकिन मॉडरेट डोपिंग होता है। एमीटर का एरिया क्या होता है, बीच में होता है लेकिन इसका डोपिंग हाई होता है। याद रखिएगा, ये कंफ्यूजन ना हो, ये objective में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, डोपिंग और एरिया के बेसिस पे क्वेश्चन। ओके, आगे चलते हैं।
देखिए आगे पूछ रहा है ट्रांजिस्टर के, okay, the value of the transistor is, यहाँ पे क्वेश्चन में एक चीज़ मिसिंग दिखा रहा है, नीचे आप कभी-कभी क्वेश्चन इस तरह से गड़बड़ दिखाई दे तो आप नीचे हिंदी वाला भी पढ़ लिया कीजिए, अगर इंग्लिश समझ में नहीं आ रहा है हिंदी वाला भी देख लिया तो उसमें मिल जाएगा कंप्लीट। यहाँ पूछ रहा अल्फा, यहाँ ब्रैकेट में अल्फा देना भूल गया है, ठीक है। The value of the alpha of the transistor is, यानी आपको तीन तरह का करंट गेन पढ़ना होता है, अल्फा बीटा गामा। ये होता है कॉमन बेस के लिए, ये होता है कॉमन एमीटर के लिए, और ये होता है कॉमन कलेक्टर के लिए। तीनों के बारे में मैंने अपने वीडियो लेक्चर में एक्सप्लेन किया है कि अल्फा क्या होता है, बीटा क्या होता है, गामा क्या होता है, कैसे निकालते हैं इसको और इसका वैल्यू कहाँ से कहाँ लाई करता है। तो हमेशा अल्फा के लिए क्या होता है, मालूम फार्मूला होता है आईसी अपॉन क्या होता है आई। तो ये क्या होता है, अप्रॉक्स इक्वल टू वन होता है, यानी लेस देन वन कहते हैं इसको। अप्रॉक्स इक्वल टू वन यानी वन से छोटा होता है। आईसी क्या होगा, आईसी छोटा होता है, आई बड़ा होता है, इन दोनों को जब डिवाइड कीजिएगा तो वो लेस देन वन आएगा। तो यही पूछ रहा है the value of the alpha of the transistor is क्या हो जाएगा, लेस देन वन हो जाएगा। अगर बीटा पूछेंगे तो वो ग्रेटर देन वन होता है और इसका वैल्यू कितना होता है, अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू फिफ्टी के आसपास माना जाता है। और गामा जो होता है वो बहुत बड़ा होता है। ओके, तो याद रखिए ये फिफ्टी के अराउंड होता है, ये वन के अराउंड होता है और ये बहुत हाई होता है। क्लियर, आगे चलें। Which of the following represent negative resistance, कह रहा है कि इसमें से कौन निगेटिव रेजिस्टेंस शो करता है, यानी कि अगर हम लोग वोल्टेज बढ़ाते हैं तो करंट घटता है। निगेटिव रेजिस्टेंस कहने का मतलब क्या है, वोल्टेज बढ़ाने पर करंट डिक्रीज कर रहा है। तो सिंपली टनल डायोड का ये प्रॉपर्टीज होता है। जब आप टनल डायोड पढ़ेंगे तो आप वहाँ पे वो ग्राफ देखेंगे जिस ग्राफ के बारे में मैं यहाँ पे कह रहा हूँ। ओके, तो आपको क्वेश्चन पूछा जाए निगेटिव रेजिस्टेंस डायोड कौन है, तो simple tunnel diode shows negative resistance property. आगे बढ़ते हैं, which of the following is used in seven segment display, कह रहा है किसको हम लोग सेवन सेगमेंट डिस्प्ले में इस्तेमाल करते हैं। सेवन सेगमेंट डिस्प्ले का मतलब सात लाइट, एक तरह सात कलरफुल लाइट जो होता है, जो देखा होगा शादी ब्याह में लगा रहता है, तो उस तरह का डिस्प्ले जब होता है seven segment display basically mainly आपको कहाँ दिखाई देगा, जैसे आप गए हैं आ, ये प्लेटफॉर्म पे, रेलवे प्लेटफॉर्म, तो वहाँ पे देखिएगा कि इस तरह का जो घड़ी लगा रहता है उसमें क्या होता है, ऐसा नंबर रहेगा, देखिएगा ध्यान से, तो ऐसा नंबर रहेगा इस तरह का, ऐसे करके ये इस फॉर्म में रहेगा, ठीक है। इसमें से क्या है, बारी बारी से ये सेवन से, मतलब ये क्या है, जीरो से लेकर नाइन तक शो करता है बारी बारी से डिस्प्ले करके, ऐसे करके डिजिटल में इसको ऐसे सिंबल दिखाया जाता है, ये इस तरह से ऐसा रहता है डिजिटल में। ओके, तो जब हमको वन, अगर मान लीजिए वन ब्लिंक करना है, तो वन ब्लिंक करना है तो ये सारा जो इनपुट है यहाँ से यहाँ तक खत्म हो जाएगा, ये दोनों जुड़ जाएगा आपस में, वन हो जाएगा। टू करना है तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ से लेगा यहाँ यहाँ, ये इस तरह से करके टू हो जाएगा। थ्री करना है तो थ्री, ये सेवन सेगमेंट डिस्प्ले ये कहलाता है। ओके, इसमें कौन सा डायोड इस्तेमाल करते हैं, तो लेड, लाइट इमिटिंग डायोड जो लाइट इमिट करता है और हम लोगों को दिखाई देता है बारी बारी से काउंटिंग। कैलकुलेटर में भी यही यूज होता है, जहाँ भी नंबर सिस्टम आपको डिसिमल जीरो से नाइन तक की बात कर रहे हैं काउंटिंग का, वहाँ ये डिस्प्ले यूज होता है, सेवन सेगमेंट डिस्प्ले। ओके, और इसमें कौन सा डायोड यूज होता है, लेड यूज होता है। आगे चलते हैं, देखिए for highest power gain which of the following configuration should be used. ये एक मैंने जहाँ से वेबसाइट है डाउनलोड किया, शायद ये कोचिंग क्लासेस जो भी होगा वहाँ से ये मैंने मतलब ये इस पीडीएफ को डाउनलोड किया था क्वेश्चन को, ताकि आपको बता सकें। तो चलिए यहाँ पे क्या है, highest power gain which of configuration should be used. तो कौन सा कॉन्फ़िगरेशन में हाईएस्ट पावर गेन होता है? तो देखिए याद रखिएगा कि कॉमन बेस जो होता है उसमें क्या हाई होता है, तो इसका वोल्टेज गेन हाई होता है। कॉमन बेस का वोल्टेज गेन हाई होता है। कॉमन कलेक्टर का करंट गेन हाई होता है, ओके। लेकिन कॉमन एमिटर में क्या होता है, इन दोनों का मॉडरेट रहता है, दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं we into आई, तो इसका हाई पावर गेन हो जाता है, ठीक है। तो कॉमन एमिटर का जो होता है पावर गेन जो होता है वो सबसे हाई होता है, ओके। आगे बढ़ते हैं, याद रखिएगा पावर गेन किसका हाई होता है, वोल्टेज गेन किसका हाई होता है, या सॉरी करंट गेन किसका हाई होता है, सब बारी बारी से बता, बता दिया। कॉमन बेस का वोल्टेज गेन हाई होता है, कॉमन कलेक्टर का करंट गेन हाई होता है, और पावर गेन किसका हाई होता है, कॉमन एमीटर का। आगे चलना है हम, तो देखिए कह रहा है N S C R is sometimes called, एक एस सी आर जो है सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर, इसका दूसरा नाम क्या है, तो दूसरा नाम इसका थायरिस्टर है, ओके, थायरिस्टर भी कहते हैं एस सी आर ही को, ठीक है। The arrow in a transistor indicate, यानी कह रहा है एक ट्रांजिस्टर अगर हम लोग बनाएं, चाहे हम लोग बनाएं कॉमन एनपीएन बनाएं, ये क्या दिखाई देगा, ये ट्रांजिस्टर अगर हम लोग इस तरह से बना के दिखाएंगे, ठीक है, ऐसे, तो ये क्या हो गया, एनपीएन हो गया, क्योंकि एरो बाहर की तरफ है। अगर हम इसको अंदर की तरफ हम दिखा दें ऐसे, तो ये हो जाएगा पीएनपी, ये पी, ये एन, ये पी, और यहाँ क्या है, ये एन है, ये पी है, ये एन है। तो एरो क्या इंडिकेट करता है, एरो एमीटर को इंडिकेट करता है। ये एमीटर हो गया, ये बेस हो गया, ये कलेक्टर हो गया। तो एरो किसको इंडिकेट करता है, एमीटर को इंडिकेट करता है, okay. Which of the following is a unipolar device, देखिए इसमें तो कह रहा है कौन यूनिपोलर डिवाइस है, तो कौन यूनिपोलर डिवाइस है, सिंपली बात करेंगे तो बीजेटी क्या होता है, बाइपोलर होता है, ये तो डायोड है, तो आपका यूनिपोलर डिवाइस कौन है, FET, field effect junction field effect transistor. इसमें क्या होता है, मेजोरिटी कैरियर ही सिर्फ होता है, माइनॉरिटी कैरियर नहीं होता है, इसमें दोनों होता है, मेजोरिटी और माइनॉरिटी, इसीलिए इसको बाइपोलर कहते हैं, और इसको क्या कहते हैं, यूनिपोलर कहते हैं, ओके। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है the transistor was invented by, तो बार्डिन और ब्रैटन दोनों ने मिलकर बनाया था ट्रांजिस्टर को, तो इसीलिए ऑप्शन ये क्या हो जाएगा, A and B, both A and B. Okay, आगे बढ़ते हैं। पीसीबी, पीसीबी जो पीसीबी बोर्ड देखते हैं आप, लैब में कभी लैब करने गए होंगे तो आपको दिखाई देगा एक पीसीबी बोर्ड होता है जिसपे आप कनेक्ट करते हैं डिफरेंट डिफरेंट इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट को, जैसे डायोड, रेजिस्टर, कैपेसिटर को कनेक्ट करते हैं, और उसके बाद क्या करते हैं, उसमें सप्लाई देते हैं, उसके बाद देखते हैं उसका आउटपुट। तो वो बोर्ड जो होता है उस बोर्ड को पीसीबी कहते हैं। इसका फुल फॉर्म क्या होता है, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। इसका फुल फॉर्म क्या होता है, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। आगे चलते हैं। The elements that had the biggest size in transistor is, कह रहा है कौन सा एलिमेंट का साइज जो होता है सबसे बड़ा होता है, यानी आप ट्रांजिस्टर देखें तो तीन टर्मिनल होता है, एमीटर, बेस, कलेक्टर, तो सबसे बड़ा साइज किसका होता है, तो लार्जर एरिया, लार्जर एरिया किसका होता है, कलेक्टर का होता है। उसके बाद किसका होता है, बेस, उसके सॉरी उसके बाद क्या होता है, एमीटर, उसके बाद क्या होता है, बेस। सबसे कम किसका होता है, बेस का। सबसे ज्यादा किसका होता है, कलेक्टर का। एमीटर का क्या होता है एरिया, बीच में होता है। लेकिन डोपिंग की बात करेंगे तो एमीटर का डोपिंग सबसे हाई होता है, फिर कलेक्टर, फिर बेस होता है। तो याद रखिए डोपिंग और एरिया बेसिस पे बार बार सवाल पूछा जाता है आपके एग्जाम में, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना, ओके।
तो ये था आपका objective question जो कि फिनिश हो गया। अब हम लोग आगे अगर बात करें सिंपल बहुत ईजी ईजी ये सब चीज़ें, ये सारा चीज़ आपको पढ़ा हुआ है। देखिए जो जो मैं objective में मैंने बताया सारे का मैंने वीडियो लेक्चर बनाकर ऑलरेडी अपने वेबसाइट पे अपलोड करके रखा है, यूट्यूब चैनल पे भी अपलोडेड है, वीसीएस पे भी अपलोडेड है। तो आप कहीं भी एक जगह विजिट करके आप सारे क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। यानी अगर आपने वीडियो लेक्चर देखा है तो आसानी से क्वेश्चन का सॉल्यूशन लिख सकते हैं, चाहे वो objective हो, subjective हो, या फिर सिक्स मार्क का फुल, मतलब दो तरह का है ना, group A B C. B में क्या होता है, फोर मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है, और सी वाले में क्या होता है, सिक्स मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है। तो तीनों तरह का क्वेश्चन आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं और फुल मार्क्स आप गेन कर सकते हैं अगर आपने मेरे लेक्चर को अच्छे से देखा है तो। तो देखिए इसमें क्या कर रहा है, draw all the basic logic gates using NOR gate only. Simply कह रहा है कि आपको क्या बनाना है, एक नॉर गेट का लॉजिक डायग्राम ड्रा करना है, लॉजिक गेट डायग्राम ड्रा करना है और उसका ट्रूथ टेबल भी ड्रा कर दीजिए, ठीक है। All basic gate using NOR. तो यहाँ पे ये सिंपली क्या कह रहा है कि universal, as a universal logic gate NOR, NAND और नॉर क्या है, as a universal logic gate हम यूज करते हैं। तो हमने ये बताया है कि कैसे हम नॉर से बाकी सारे जो छह लॉजिक गेट है उसको बना सकते हैं। सिमिलरली मैंने नैंड से भी बताया है कि नैंड से हम लोग बाकी छह लॉजिक गेट को कैसे डिजाइन कर सकते हैं। तो आप लोग वो देखा होगा कि not gate कैसे बनेगा नॉर से, एंड कैसे बनेगा, और कैसे बनेगा, एक्सॉर कैसे बनेगा। तो बारी बारी से यहाँ पे क्या बनना, छह लॉजिक गेट को बना के दिखाना with the help of NOR. Okay, इतना बताने की जरूरत नहीं है, मेरे ख्याल से आपने देखा है तो आप आसानी से बना सकते हैं ये सब। खाली सिर्फ मैं क्वेश्चन पढ़ के बता देता हूँ क्या क्या क्वेश्चन है। इसके the symbol of universal gates with the here help with their truth table. यहाँ पे सिंपल कह रहा है कि यूनिवर्सल गेट जो है नैंड और नॉर उसको बना दीजिए, उसका सिंबल बना दीजिए और उसके बाद उसका ट्रूथ टेबल लिख दीजिए, काम खत्म। आगे चलते हैं, कह रहा है कि एक्सॉर गेट बनाइए from basic gate, basic logic, realise XOR gate from basic logic gate. Simple क्या बनाना है, एक्सॉर गेट बनाना है with the help of basic logic gate. कौन है, not and और। तो not and और को यूज करके एक्सॉर बनाना है तो कैसे बनेगा, A bar B plus A B bar होता है। तो ए बार बी का मतलब क्या हो गया, ए लेंगे इनपुट और उसके में क्या नॉट लगा देंगे तो ए बार हो जाएगा, फिर उसमें एंड लगा देंगे तो ए बार बी बन जाएगा, और उसके बाद सिमिलरली उधर से करेंगे not and और को यूज करेंगे तीनों को और रियलाइज करके दिखा देंगे। ओके, ये बहुत ही सिंपल है, ये सब चीज़ जो है बहुत ही सिंपल, बहुत ही सिंपल चीज़ है जो मैंने पचास बार अपने वीडियो लेक्चर में रिपीट किया होगा। अगर आप देखेंगे लॉजिक डायग्राम का वीडियो लेक्चर तो उसमें सब कुछ मिल जाएगा आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। Symbol of N channel और पी चैनल मॉसफेट। तो एन चैनल और एन चैनल जेफेट बनाना है और एन चैनल मॉसफेट बनाना है। तो जेफेट तो अभी हम लोग ऊपर बनाया एन चैनल जेफेट, वैसे ही एन चैनल मॉसफेट बनाना है, दोनों का सिंबल बनाना है। दोनों का सिंबल मैंने अपने वीडियो लेक्चर में कवर किया, वहां से आप देख सकते हैं। आगे चलते हैं। इसके the symbol of triac and diac, ये भी सिंपल वही थायरिस्टर का फैमिली का है जिसमें आपको बोला यार सिंबल बनाने के लिए। आगे चलते हैं। टीआरएफ रिसीवर को अभी मैंने रिसेंटली ब्लॉक डायग्राम में ट्रांसमीटर और रिसीवर को कवर किया है, तो वहां पे टीआरएफ रिसीवर जो बताया गया है, बेसिक जनरल रिसीवर को टीआरएफ रिसीवर कहते हैं, जिसको कहते हैं फुल फॉर्म होता है tuned radio frequency receiver. Okay, उसके बाद मैंने इसके बाद इस रिसीवर के बाद एक स्पेशल टाइप का रिसीवर के बारे में एक्सप्लेन किया जिसका नाम है सुपर हेटेरोडाइन रिसीवर। इस 2016 के ईयर में दो वो भी पूछा गया है सुपर हेटेरोडाइन रिसीवर के बारे में आगे नीचे आएगा, देखिएगा। ओके देखिए Norton's equivalent circuit diagram draw करना है और या और क्या है draw the Norton's equivalent circuit of a network draw the symbol of DE MOSFET E MOSFET तो मॉसफेट जहाँ पढ़ा है, वहाँ डिप्लेशन मॉसफेट और इनहेंसमेंट मॉसफेट का भी सिंबल होगा, उसको आपको ड्रा करना है basically draw the simple circuit diagram of integrator using operational amplifier तो ऑपरेशनल एम्पलीफायर का मैंने जब लेक्चर बनाया है तो उसमें एक पेज में सारे तरह के इंटीग्रेटर सारे तरह के लॉजिक डायग्राम को एक ही पेज में दिखाया है। इंटीग्रेटर कैसे बनता है, यानी रजिस्टर और कैपेसिटर को कहाँ लगाते हैं, इन डिफरेंशिएटर कैसे बनता है, समिंग एम्पलीफायर कैसे बनता है, डिफरेंस एम्पलीफायर कैसे बनता है, कंपैरेटर कैसे बनता है, सारे को मैंने एक बढ़िया सा पीपीटी बना के उसमें दिखाया है। आप उस पीपीटी को जरूर रेफर कीजिए ये सारे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। आगे चलते हैं, symbol of the following tunnel diode, varactor diode, Schottky crystal diode, ये सारा का सिंबल है। बेसिक डायोड वाला जो यूनिट मैंने बताया उसमें सारे को दिखाया है इस किस डायोड का क्या सिंबल होता है। Circuit diagram of transistor base क्या है, किसका है, कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन। तो ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन में तीनों तरह का कॉन्फ़िगरेशन को मैंने दिखाया है, common emitter, common base, common collector, तीनों को। तो इसमें कॉमन बेस वाले को ड्रॉ करना है। ओके, आगे चलते हैं, circuit diagram of Wien bridge oscillator. देखिए ऑसिलेटर का एक यूनिट अलग से है, जब मैंने पढ़ाया तो उसमें ऑसिलेटर का एक अलग से यूनिट बनाया, उसमें Wien bridge oscillator, Colpitts oscillator, Hartley oscillator, तीनों तरह, तीन चार तरह का ऑसिलेटर जो मेन मेन है, ठीक है, उसको मैंने एक्सप्लेन किया है। और हाँ, आरसी फेज शिफ्ट ऑसिलेटर को भी एक्सप्लेन किया है। तो चार तरह का ऑसिलेटर है, चारों को मैंने उसमें दिखाया है, आप वहां से इसका सर्किट डायग्राम ड्रा कर सकते हैं। Okay, circuit diagram of summing amplifier, तो ये भी मैंने बताया ऑपरेशनल एम्पलीफायर में मैंने सब तरह का ऑपरेशनल एम्पलीफायर का एप्लीकेशन एक पेज में बना के दिखाया पीपीटी में, वहां आपको ये मिल जाएगा। ओके, आगे चलते हैं, block diagram of AM transmitter. तो अभी मैंने ट्रांसमीटर रिसीवर के ऊपर ब्लॉक डायग्राम में रिसेंटली एक यूनिट बनाया है जिसमें ये कम्युनिकेशन सिस्टम का ब्लॉक डायग्राम सारा दिखाया, उसमें एएम का transmitter, FM transmitter, AM receiver, FM receiver सबको बना के दिखाया, तो वहां से आप ये इसको बना सकते हैं। आगे चलते हैं, circuit diagram of a transformer coupled amplifier. Transformer couple मैंने बताया कि ये आपको मल्टी स्टेज जो ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन जो मैं बता रहा था, तो वहां पे मैंने क्या बताया है, कपलिंग ऑफ ट्रांजिस्टर तीन तरह का, एक आरसी आरसी है, आरसी कपलिंग ट्रांजिस्टर, एक है डायरेक्ट कपल और एक है ट्रांसफार्मर कपल। तो तीसरा वाला ये पूछा गया ट्रांसफार्मर कपल एम्पलीफायर को ड्रा करने के लिए, तो वहां से आप इसको ड्रा कर सकते हैं। आगे चलते हैं, इसके the block diagram of super heterodyne. देखिए अभी मैंने कहा था कि रिसीवर मैंने दो तरह का बताया, एक टीआरएफ और एक सुपर हेटेरोडाइन, तो दोनों पूछ दिया गया। यहाँ पे पूछा जा रहा है सुपर हेटेरोडाइन को ड्रा कीजिए। आगे चलते हैं, circuit diagram of monostable multivibrator. तो ये मल्टीवाइब्रेटर का चैप्टर का है, एकदम इजी सा। Draw the logic circuit diagram of half adder full adder. इससे आसान कुछ होगा कि हाफ एडर बना दीजिए, फुल एडर बना दीजिए, काम खत्म हो गया। क्या आगे कह रहा है कि इंटेल 8085 का क्या है, पिन डायग्राम ड्रा करना है। तो आपने 8085 का अगर आप लोग पढ़े हैं तो ठीक है, नहीं तो मेरा एक पूरा ऑलरेडी माइक्रो प्रोसेसर 8085 के ऊपर पूरा प्लेलिस्ट है जिससे मैंने ऑलमोस्ट 41 लेक्चर अपलोड कर दिया। वहाँ पिन डायग्राम का उसमें आपको लेक्चर मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको देख के कंप्लीट कर सकते हैं। Okay, draw the circuit diagram of push pull class B amplifier. तो ये आपका पावर एम्पलीफायर से सवाल पूछा गया, push pull class B, class A, class B, class C तीनों का पिक्चर आपको बना हुआ है डायग्राम इसमें एम्पलीफायर वाले यूनिट में, वहां से आप कवर कीजिएगा इसको। देखिए फिर ऑसिलेटर में दोनों पूछ दिया गया, एक वेन ब्रिज पूछा और कॉलपिट भी पूछ लिया गया, यहाँ पे कॉलपिट ऑसिलेटर पूछा गया। ओके, तो ये ऑसिलेटर वाले चैप्टर में मैंने कवर किया है।
देखिए यहाँ मैंने क्या किया, सारे को एक साथ मर्ज करके एक पीडीएफ में आपको आंसर दे दिया है, ताकि आप जब objective question देखें सारे का क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे अवेलेबल मिल जाएगा आपको। ओके, जब ये नोट्स आप डाउनलोड करेंगे तो आपको एक साथ ये भी डाउनलोड हो जाएगा, सॉल्यूशन भी। ओके, तो I hope आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो। Thank you so much for watching this. We will meet in the next lecture.